हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल प्रोवेक्ट फाइनेंशियल सॉल्यूशंस में और मैं आपका दोस्त GONIK. दोस्तों, आज आपने देखा होगा कि भारतीय बाज़ारों में निफ्टी में भारी भयंकर क्रैश आया और ये क्रैश का कारण क्या था और क्या आगे ये जो सा क्रैश है ये इसको हम OPPORTUNITY की तरह ट्रीट करें या ये एक TRAP है। आइए दोस्तों, आप पूरी वीडियो देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, आज जो भारतीय बाज़ारों की ओपनिंग होती है वो गैप अप ओपनिंग होती है 14,855 पॉइंट के ऊपर, और जो ये लेवल था वही आज का हाई था। उसके बाद मार्केट गिरने शुरू होती है और उसके बाद गिरती ही जाती है और आज जो निफ्टी का लो बनता है वो बनता है 14,478 पॉइंट का, और जो निफ्टी में आज हाई बनता है वो बनता है 14,875 पॉइंट का। और निफ्टी जहाँ पे जाके आज बंद होती है अपने लोस पे जाके और थोड़ी सी रिकवर होके बंद होती है, वो होती है चौदह हज़ार पाँच सौ सत्तावन पॉइंट पे। यानी कि निफ्टी आज एक सौ तिरसठ पॉइंट नीचे बंद होती है और परसेंटेज की बात करें तो एक दशमलव एक एक परसेंट नीचे बंद होती है। बट आप ये नंबर बहुत छोटा है, अगर आप आज के लो को आज के हाई से कंपेयर करेंगे तो निफ्टी में आज 400 पॉइंट की मूवमेंट आती है, वो भी नेगेटिव, क्योंकि सुबह ये गैप अप के साथ खुला था। इतनी ऊपर जाने के बाद 200 150 पॉइंट ऊपर जाने के बाद जब ये 200 250 पॉइंट नीचे गया तो 400 पॉइंट का स्विंग था आज निफ्टी के अंदर। और लोगों ने जो फ्यूचर्स और ऑप्शंस वाले ट्रेडर्स थे उनकी तो आज खटिया खड़ी हो गई होगी। दोस्तों, जो हमने अपने इन्वेस्टर्स को स्टॉक्स के टारगेट्स दिए हुए थे, उनके कितने स्टॉक्स के तो स्टॉप लॉस हिट हो गए। वो हम अभी अभी अपनी कैलकुलेशंस के ऊपर स्टॉक्स बाय करते हैं, बट जिसके पास कोई कैलकुलेशन नहीं है, जिसको कोई अभी नॉलेज ही नहीं है, उसका क्या हाल हुआ होगा आप सोच सकते हैं। आप कल्पना कीजिए कि लोगों का कितना नुकसान हुआ होगा आज। और ये सारी गेम ऑपरेटर खिलाता है। जितना भी पैसा मार्केट में मूवमेंट आती है, कभी तेज़ होती है कभी नीचे होती है, सारी गेम ऑपरेटर की है। आप दोस्तों बात करते हैं की इंडाइसिस की। निफ्टी बैंक आज डाउन पे बंद हुआ, Nifty mid cap down, Nifty next 50 down, Nifty 100 down, Nifty 200 down, Nifty 500 down, Nifty small cap 100 down, Nifty mid cap 50 down. तो मतलब आज तो पूरी भारतीय मार्केट में लाल निशान दिखा, खून की होली खेली गई आज। अगर बात करें सेक्टोरल इंडाइसिस की, तो आज जो टॉप लूजर सेक्टर था वो था वो था निफ्टी IT. और उसके बाद जो टॉप लूज़र सेकंड सेक्टर था वो था निफ्टी फार्मा। निफ्टी IT आज तीन दशमलव जीरो नौ परसेंट डाउन नेगेटिव में बंद हुआ है और निफ्टी फार्मा भी दो दशमलव तीन दो परसेंट नेगेटिव में बंद हुआ आज। अगर बात करें हरे निशान की और पॉजिटिव कौन से कौन से आज सेक्टोरल एनालिसिस से, तो निफ्टी एफएमसीजी, निफ्टी मेटल और निफ्टी कंजप्शन, ये तीनों सेक्टर जो से हरे निशान के साथ बंद हुए, बट फ्लैट, बिल्कुल फ्लैट बंद हुए। बात करें निफ्टी बैंक की तो निफ्टी बैंक आज एक प्रतिशत नीचे बंद हुआ और तैंतीस हज़ार आठ सौ छप्पन पॉइंट पे ये बंद हुआ, जबकि इसकी जो है सपोर्ट जोन है वो बत्तीस हज़ार पाँच सौ के आसपास है। तो आने वाले दिनों में ये आपको बत्तीस हज़ार पाँच सौ तक भी दिख सकता है, आपको पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। और ऊपर जो सी इसकी आ, क्या कहते हैं रेजिस्टेंस की जोन है वो पहली अड़तीस हज़ार और दूसरी चालीस हज़ार है। तो निफ्टी में उतार और चढ़ाव देखने के बाद मुझे गाना याद आ रहा है, मार्केट की यही रीत है, हार के बाद ही जीत है, कभी अप ट्रेंड है कभी डाउन ट्रेंड, आज डाउन है तो कल अप होगा। दोस्तों बात करते हैं आईटीसी के शेयर की। आपने देखा होगा कि पूरी मार्केट डाउन होने के बावजूद भी आईटीसी आज उल्टा भाग रहा था। उसका क्या कारण था, आइए पढ़ते हैं। According to stock market experts, this rise in ITC share price is due to news break of likely demerger of ITC companies into tobacco, FMCG and hotels. They said that the ITC share may hit 220 targets in immediately terms, while in medium term it may go up to 235 to 240. Speaking on the reason for rise in ITC share price, Mudit Goyal, senior research analyst at SMC, said ITC share price is skyrocketing on talks of demerger of its FMCG, hotel and infotech businesses. कुछ ऐसी आ रही है कि जो डीमर्जर की प्रक्रिया आईटीसी काफ़ी देर से कर रहा था वो अब अंतिम चरण में है और कभी भी इसका डीमर्जर हो सकता है। आईटीसी इसलिए नहीं चलता क्योंकि इसमें टोबैको का कारोबार है और टोबैको में आप हर साल देखते हैं कि कुछ ना कुछ सरकार टैक्स इम्पोज करती है जिसके कारण वो शेयर में मूवमेंट नहीं आ पाती। आ, इसके साथ के जो पेयर कंपनीज है लाइक हिंदुस्तान यूनिलीवर जो एफएमसीजी की कंपनी है, उसमें इतनी ज़बरदस्त मूवमेंट रहती है और आईटीसी का शेयर मूवमेंट नहीं दे पाता। उसका कारण यही है कि इसके अंदर टोबैको का बिजनेस है। जब भी ये शेयर डीमर्ज होगा, ये कंपनीज डीमर्जर होंगी इनकी, तो उसके बाद आप देखेंगे कि इसके अंदर बहुत अच्छी मूवमेंट आने की संभावनाएं हैं।
दोस्तों, बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी के टेक्निकल चार्ट की। आज जहाँ पे निफ्टी फिफ्टी का लो था, वही पॉइंट जो था सपोर्ट लाइन है। अगर निफ्टी फर्दर वहाँ से टूटती है तो इसमें जो सी पैटर्न फॉर्मेशन बन रही है, वो बन रही है डबल टॉप पैटर्न फॉर्मेशन। तो इसका जो सा सीधा इम्पैक्ट होता है वो मार्केट पे होगा, क्योंकि ये डबल टॉप जो सी पैटर्न फॉर्मेशन है वो नेगेटिव होती है अपने नेचर में। और अगर हम देखें तो निफ्टी जो है फिफ्टी डे मूविंग एवरेज है, आज उसको भी तोड़ के उससे भी नीचे बंद हुआ है। निफ्टी के मैंने दो सपोर्ट जोन दिए हैं, सपोर्ट जोन वन और सपोर्ट जोन टू। अगर सपोर्ट जोन वन टूट जाता है, जिसको आज निफ्टी ने अपना लो लगाया, अगर लो लगाने के बाद जहाँ से रिकवर हुआ, अगर वो लो टूट जाता है तो उसका सपोर्ट जोन टू जो सा आ रहा है वो आ रहा है चौदह हज़ार तीन सौ पचास तक। उसके बाद चौदह हज़ार तीन सौ पचास को निफ्टी टच कर सकती है। तो आइए अब दोस्तों बात करते हैं टेक्निकल इंडिकेटर्स की। MACD moving average convergence divergence की बात करते हैं। आज इसमें नेगेटिव हिस्टोग्राम जो सा है वो बड़ा हो गया है, इसका मतलब है कि मार्केट अभी फर्दर और गिर सकती है। इसके बाद करेंगे आरएसआई की। आरएसआई भी आज नेगेटिव बंद हुआ 42.5 पे, जबकि आप जानते हैं कि 50 के नीचे आरएसआई नेगेटिव माना जाता है। उसके बाद बात करेंगे डीएमआई की, डायरेक्शनल मूवमेंट इंडेक्स की। इसके अंदर जो सी एडीएक्स की लाइन है, जो ब्लू लाइन आप देख रहे हैं, उसके अंदर आज स्ट्रेंथ आई है, बट नेगेटिव बात यह है कि स्ट्रेंथ आई है नेगेटिव, जो सी स्ट्रेंथ आई है वो सेलर्स के साथ आई है, मतलब निफ्टी आगे मार्केट और भी गिर सकती है। मतलब मैं श्योर नहीं कहता गिरेगी कि नहीं गिरेगी, बट गिर सकती है, एक प्रेडिक्शन है हमारे पास। अगर फर्दर मार्केट गिरती भी है तो आपको एक अपनी लिस्ट बनानी चाहिए शेयर्स की, जो आप महंगे रेटों पे भी लेने को तैयार थे वो आपको अगर सस्ते रेटों में मिलेंगे तो क्यों ना उसको बाय किया जाए। अपने सलाहकार, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र, अपने टेक्निकल एडवाइज़र से आप सलाह लीजिए और एक लिस्ट बनाइए जो से शेयर्स आपको सस्ते में मिले, क्योंकि सेल लग रही है, आपको सस्ते में मिल रहे हैं, अभी लीजिए दोस्तों शेयर्स। दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। शेयर इसलिए कीजिए क्योंकि अगर आप अपनी नॉलेज किसी के साथ शेयर करेंगे तो आपकी नॉलेज बढ़ेगी, कम नहीं होगी। गुरु नानक देव जी ने कहा है सरबत के भले में आपका भला है। अगर आप किसी का भला चाहेंगे तो आपका भी भला होगा। कर भला हो भला, अंत भले का भला।